नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ग्यान गंगा चैनल पर जब चंद्मा का गोचर धनिष्ठा, शत्विशा, पूर्वाभादपद, उत्राभादपद और रेवती नक्षत में होता है तो पंचक की स्थिति उत्पन होती है जब चंद्मा का गोचर कुम्ब और मीन राशी में होता है तो भी पंचक लगता है पंचक को भदवा के नाम से भी जाना जाता है पंचक की समय अवधी पांच दिन की होती है जिसे पंचक कहा जाता है पंचके दौरान चारपाई नहीं बनवानी चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति के उपर संकटाने की संभावना बनी रहती है पंचके दौरान खांस लकड़ी आदी जलाने वाली वस्त वे एकंत्र नहीं करना चाहिए साथी पंचके दौरान दक्षण दिशा की यात्रा करना भी वर्जित माना गया है दक्षण दिशा यम और पित्रों की मानी गई है इसलिए इन नक्षत्रों में दक्षण दिशा की यात्रा करना हानिकारक माना जाता है पंचक के दौरान घर की छट नहीं बनवानी चाहिए साथ ही पंचक के दौरान जो अंतिम कारे निशेद माना गया है उसके अनुसार अंतिम सहिया का निर्मार पंचकों के दौरान नहीं करना चाहिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2030 में पंचक कब है जनवरी से दिसंबर तक संपोन लिस्ट तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप में ये चैनल पर नहे हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी प्रते वंतावारों कितित्यों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे साथ में वेल आइकन को प्रेस कर दीजे ताकि आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिलकुल मत भूलिये तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो कि अच्छा लेगे पूलियो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल